नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका वीडियो गुरु के आज के सेशन में। और आज हम यहाँ पर गुप्त डायनेस्टी को डिस्कस करेंगे। जैसा कि हमने लास्ट क्लास में देखा है वहां पर कि चंद्रगुप्त फर्स्ट को डिस्कस किया, श्रीगुप्त फाउंडर डिस्कस किया, घटोत्कच डिस्कस किया, चंद्रगुप्त फर्स्ट किया, चंद्रगुप्त सेकंड किया और समुद्रगुप्त के बारे में डिस्कस किया। यहां पर हम लोग डिस्कस करते हैं, स्टार्ट करते हैं कुमार गुप्त फर्स्ट से। जैसा कि हमने आपको पीछे बताया है कि गुप्ता जो एज है वो भारत का एक स्वर्ण काल, यानी कि किस नाम से जाना जाता है। अगर गुप्ता एज की कभी भी बात आपकी आएगी तो आपका आंसर क्या होना चाहिए कि ये एक गोल्डन एज है। ठीक है, अब यहां पर डिफरेंट डिफरेंट किंग्स ने, बहुत सारे राजाओं ने अपना अपना रोल प्ले किया। रोल प्ले किया है कि मतलब उनके सारे अचीवमेंट्स हैं। जब सारे अचीवमेंट्स हैं, सारे क्षेत्रों में योगदान किया गया है, कला में है, साहित्य में है, साम्राज्य विस्तार में है, तभी तो उसको एक स्वर्ण काल यानी कि गोल्डन एज या गोल्डन एरा कहा जाता है। चलिए उसमें हम देखते हैं हम सीधे कि कुमार गुप्त साहब यानी कि कुमार गुप्त फर्स्ट के बारे में हम लोग बात करते हैं। Kumar Gupta first also known as Sakraditya and Mahendraditya, both are very important, समझेंगे। अब अगर कभी आपसे पूछा जाएगा कि सक्रादित्य उपाधि, ठीक, दूसरा महेंद्रादित्य उपाधि, दोनों किसकी हैं, तो आपका आंसर क्या होगा? कुमार गुप्त। क्लियर होना चाहिए ये बात। अब हमने आपको बताया है पहले भी कि कुमार गुप्त बेटा किसका है, चंद्रगुप्त फर्स्ट और ध्रुवदेवी। ये ध्रुवदेवी कौन है? ये रामगुप्त की पत्नी थी, जिनको कि वो शकों को आत्मसमर्पण करने के लिए तैयार हो गया था और बाद में चंद्रगुप्त द्वितीय ने क्या किया, शक राजा को मार दिया, शकों को मार दिया और रामगुप्त की पत्नी से उसने विवाह किया था। तो ये जो कुमारगुप्त बेटा है ये ध्रुव देवी और चंद्रगुप्त द्वितीय का बेटा है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट बात करते हैं कुमारगुप्त के बारे में और भी points. During the time of, अगर हम बात करते हैं during the time of Chiradatta, क्या आपको दिख रहा है? अगर during the time of Kumar Gupta Chiradatta was the governor of Pundravardhan, क्या दिख रहा है? इनके समय में, यानी कि पुंड्रवर्धन एक प्रदेश का नाम है और पुंड्रवर्धन का गवर्नर इनके समय में, कुमार गुप्त के समय में कौन है, तो आंसर क्या होगा आपका, वो होना चाहिए चिरदत्त। ठीक है, आगे आप देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट, कुमार गुप्त के बारे में हमको सबसे ज्यादा जानकारी किस अभिलेख से मिलती है, तो आंसर क्या होना चाहिए आपको, बिलसड़ अभिलेख।
ठीक है, हम यानी कि Bilsad inscription is the oldest record of his time, यानी कि इसके बारे में हमको सारी जानकारी कहां से मिलती है, वो बिलसड़ अभिलेख से मिलती है। ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बिलसड़ अभिलेख के बारे में जानकारी कहां से मिलती है, किसकी मिलती है हमको बिलसड़ अभिलेख से, तो आंसर क्या होगा आपका कुमारगुप्त फर्स्ट। आगे हम लोग बात करते हैं कुमारगुप्त के बारे में और भी। यहां पर देख सकते हैं ही फाउंडेड द नालंदा महाविहार। अब ये यहां पर महाविहार की बात की गई है, बेसिकली महाविहार के फॉर्म में एस्टेब्लिश किया गया, बट आगे ये क्या हो गया, यूनिवर्सिटी। यानी कि कभी भी आपसे पूछा जाए कि ये नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण किसके द्वारा कराया गया, तो आंसर आपका क्या होना चाहिए, कुमारगुप्त फर्स्ट ने नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण कराया था। नेक्स्ट हम देखते हैं कि बेसिकली ये कार्तिकेय का उपासक था। और अभी हमने इससे पहले के देखे कि सारे लोग किसको मान रहे हैं, वो सबके सब विष्णु को, वैष्णव को मान रहे हैं, but Kumaragupta was the worshipper of Kartikeya. किसका वर्शिपर था, किसको मानता था, वो भगवान कार्तिकेय का उपासक था। अब हमने समुद्रगुप्त के बारे में जब पढ़ा था तो हमने कहा था समुद्रगुप्त वाज द किंग जिसने कि अश्वमेध यज्ञ किया। यहां पर हम देखते हैं he was the second Gupta king. ये कौन सा है, फर्स्ट गुप्ता किंग बाद समुद्रगुप्ता जिसने अश्वमेध यज्ञ किया। दूसरा हम देखते हैं कि second king was Kumar Gupta, Kumar Gupta first जिसने कि अश्वमेध यज्ञ किया। और ये आपका एक महत्वपूर्ण पॉइंट बन सकता है। तो अश्वमेध यज्ञ के दो लोग हो गए, एक हो गया आपका समुद्रगुप्त और दूसरा हो गया कुमारगुप्त फर्स्ट। आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट देखते हैं स्कंदगुप्त। अब कुमारगुप्त के बारे में बाद में एक नया शासक आया, उस शासक का क्या नाम है, स्कंदगुप्त। और स्कंदगुप्त का टाइटल क्या है, क्रमादित्य। कौन सा टाइटल है इसका, क्रमादित्य टाइटल है। अब क्रमादित्य के बारे में अगर हम बात करें, he was the last great king of Gupta dynasty. ये नहीं कहेंगे, देखिए not a last ruler, clear, यानी कि ये लास्ट रूलर के फॉर्म में नहीं माना जाता है, but we can say he was the great last ruler of the Gupta dynasty, यानी कि गुप्त साम्राज्य के अंतिम शासकों में ये एक महान शासक माना जा सकता है, लेकिन अंतिम शासक इसको हम नहीं कहेंगे। क्लियर होना चाहिए यहां तक। नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर हम बात करेंगे और नेक्स्ट पॉइंट ये कह रहा है he certainly faced some the greatest challenges, यानी कि इसने कुछ बहुत ही जबरदस्त चैलेंज को स्वीकार किया और बहुत सारे चैलेंजेस यानी कि चुनौतियां थी इसके समय में। और वो चुनौती क्या थी कि इतिहास में इसने हूणों को पराजित किया। अगर कभी आपसे पूछा जाएगा कि हूणों को पराजित करने वाला कौन था, तो आपका आंसर क्या होगा, स्कंदगुप्त मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हूणों को पराजित करने का श्रेय किस गुप्त शासक को जाता है? तो सीधा सीधे आपका आंसर क्या होगा? स्कंदगुप्त। आगे बढ़ते हैं हम लोग। स्कंदगुप्त के बारे में और भी महत्वपूर्ण हम लोग पॉइंट बात करते हैं। अब अगर हम बात करते हैं after the Skandagupta after the Skandagupta the successors successors के मतलब उत्तराधिकारी the successors all successors are weak कहते, कैसे थे ये? सभी के सभी जो उत्तराधिकारी थे, वो कमज़ोर शासक थे। अब जब कमज़ोर शासक हैं तो वो इतने सारे गुप्त राजाओं ने जो बनाया है, उसको ये मेंटेन भी नहीं कर पाए। और वो शासक कौन थे कमज़ोर शासक? यानी कि आफ्टर द स्कंद गुप्ता क्योंकि Skandagupta was not the weak king he was the great king of Gupta dynasty after the Skandagupta all successors are weak ये कह सकते हैं, ठीक? अब यहाँ पर देख सकते हैं कौन कौन से शासक थे और इस हमको साम्राज्य में डिक्लाइन देखने को मिलता है। समझ रहे हैं ना? आफ्टर द स्कंदगुप्त अब शासक की बात की जाए तो आप देख सकते हैं Purugupta Kumar Gupta second Buddha Gupta Narasimha Gupta Kumar Gupta third, Vishnugupta और दो और शासकों के बारे में हमको जानकारी मिलती है। तो ये सारे के सारे शासक आपके लिए एक नाम के फॉर्म में हो सकते हैं, लेकिन कभी भी इनके बारे में अभी तक क्वेश्चन ज़्यादा नहीं आए हैं, ना ही कभी क्वेश्चन आया है। बस आप ये याद रखें कि एक अंतिम महान शासक है स्कंदगुप्त, उसके बाद में जितने भी शासक बने वो सबके सब अयोग्य शासक हैं जो गुप्त वंश की बनाई हुई विरासत को संभाल नहीं सके और गुप्त वंश का धीरे धीरे से पतन होने लगा। उन शासकों में अगर आपको नाम याद रखने हैं तो आप याद रख सकते हैं, पुरुगुप्त है, कुमारगुप्त द्वितीय है, बुद्धगुप्त है, नरसिंहगुप्त है, कुमारगुप्त तृतीय है और विष्णुगुप्त, और भी हमको शासकों के बारे में जानकारी मिलती है। आगे हम लोग बात करते हैं गुप्ता एडमिनिस्ट्रेशन, बहुत महत्वपूर्ण है। गुप्त साम्राज्य यानी कि प्रशासन, गुप्त साम्राज्य का जो प्रशासन है उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं a study of the records of the Gupta, यानी कि गुप्तों के जो रिकॉर्ड्स हैं, जो उनका अभिलेख है, उनके अध्ययन से हमको क्या पता चलता है। एम्पायर शोज दैट, क्या शो करता है ये? There was a hierarchy of administrative division, यानी कि हायरार्की के मींस क्या है, एक हमको पूरा प्रॉपर चैनल दिखता है। क्या दिखता है? एक चैनल दिखता है।
समझ रहे हैं ना? एक पूरा क्रम दिखता है। कैसा क्रम है ये? ये आपका प्रशासन का क्रम है, ठीक है? तो यानी कि गुप्तों ने क्या किया, एक बड़े साम्राज्य को एक हायरार्की लेवल पर मेंटेन किया। और वो हायरार्की लेवल कैसा था? Basically from top to bottom, यानी कि इसने क्या किया, एक किंग से लेकर के और नीचे बॉटम तक यह पूरा एक सिस्टम बना दिया। तो ये गुप्त की बहुत महत्वपूर्ण उपलब्धि मानी जाती है। और ये किया क्या उसने, ये जो पूरा प्रशासन था उसका एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन कर दिया, यानी कि पूरे साम्राज्य को बहुत सारे प्रशासनिक विभाजन में, प्रशासनिक खंडों में, प्रांतों में बांट दिया। ये इनकी शुरुआत हो जाती है इनके प्रशासन की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, गुप्त प्रशासन के बारे में और भी बात करेंगे। और it was divided into 26 province. कितने प्रोविंस में डिवाइड किया? 26, which were divide as bhukti. Most important, ये भुक्ति में डिवाइड किया गया। भुक्ति प्रदेश है, ये क्या है? ये प्रदेश है। एंड भोगा, किसमें? भोग में। तो याद रखिएगा, भुक्ति और भोग दो ये आपके याद होने चाहिए कि प्रशासन को का विभाजन, ठीक है, यह प्रशासन का विभाजन हो गया, भुक्ति प्रदेश हो गया और भोग के रूप में कर दिया गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट यहां पर देख सकते हैं आप लोग, हमने एक चार्ट बनाया हुआ है जिससे क्लियर हो जाएगा एकदम क्या इनका पूरा डिवीजन था। तो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स एंड यहां पर हेड्स की बात की है। अब यहां पर आप देख सकते हो भुक्ति एंड भोगा। भुक्ति एंड भोग की अगर हम बात करते हैं तो ये क्या है? प्रोविंस है, यानी कि प्रदेश है, ठीक है। अब इनका जो हेड है वो क्या कहा जाएगा? उपरिक और भोगपति। क्या कहा जाएगा? मैं लिखे दे रहा हूं हिंदी में भी, उपरिक और भोगपति। क्योंकि भैया सीधा सा आपने देखा कि एक बना दिया गया क्या? भुक्ति, और एक बना दिया गया भोग, तो उपरिक हो गया। उपरिक के मतलब समझ लो साम्राज्य का है तो एक गवर्नर के फॉर्म में वो कार्य करता होगा। दूसरा हम देख सकते हैं विषय। ये विषय क्या है? एक जिला है, समझिएगा ये विषय क्या है? विषय है जिला।
और इस विषय का हेड कौन है? यह है विषयपति। कौन है ये? ये है विषयपति। क्लियर होना चाहिए। फिर है नगर और वीथी, ये दिख रहा है नगर और वीथी के अगर हमको हेड जानना हो तो ये हो जाएगा नगरपति, समझ रहे हैं ना, नगरपति, और दूसरा हो जाएगा पुरपाल। क्या हो जाएगा ये? तो पुरपाल के बारे में आप कह सकते हो कि जो शहर का एक इंचार्ज है, नगर का जो प्रमुख है, वो पुरपाल भी कहा जाता है और नगरपति भी कहा जाता है। और सबसे जो निम्न डिवीजन माना गया है, सबसे लोअर इकाई मानी गई है, that was village और ग्रामा, और इसका जो हेड है he was known as Gramika. क्या बोला जाता है? ग्रामिका। तो आप देख सकते हैं कि हमको यहां पर एक टॉप टू बॉटम दिख रहा है। टॉप से हमने शुरू किया साम्राज्य को, स्टेट्स या प्रोविंस में डिवीजन किया, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट पे आए, डिस्ट्रिक्ट से बाद में सिटी पे आए, और सिटी के बाद में किस पे आ गए? विलेज लेवल पर आ गए। जैसा कि आजकल भी सिस्टम है कि ग्राम पंचायत से बन गया, हम लोग सीधे बढ़ते हैं और सीधे कहाँ तक आते हैं? प्रदेश पर आते हैं, और प्रदेश के बाद में सीधे एक राष्ट्रीय स्तर पर बनने का कॉन्सेप्ट आता है। तो ठीक उस समय भी यहाँ पर एक विभाजन किया गया ताकि प्रशासन को अच्छे से चलाया जा सके। आगे बात करते हैं हम लोग। अब यहाँ पर आप कुछ ऑफिसर्स देख रहे हैं। आखिरकार जब प्रशासन बना होगा तो प्रशासन को डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स में डिवाइड किया गया, अभी आपने देखा। अब उन यूनिट्स का एक अथॉरिटी तो होगा, एक इंचार्ज तो होगा, तो बिल्कुल ये some officers of the Gupta dynasty या गुप्ता एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के बारे में डिस्कस करते हैं कि उनके कुछ ऑफिसर्स क्या थे। The first is Mahabaladhikrit. Mahabaladhikrit basically commander in chief कह सकते हैं, जिसको हम लोग क्या कह सकते हैं? कमांडर इन चीफ कह सकते हैं, समझ रहे हैं ना, सेनापति जिसको बोलते हैं। The second is Mahadandanayak, most important. अब महादंड नायक है तो बेसिकली दंड नायक तो हो सकता है कि कोई भी, बट महादंड नायक कौन है जो फाइनली डिसाइड करेगा कि अपराधी कौन है, और ये क्या होगा? जस्टिस, यानी कि जस्टिस होगा, न्यायाधीश को महादंड नायक कहा जाता था। नेक्स्ट है संधि विग्राहक। संधि विग्राहक कौन है? बेसिकली ये वार एंड पीस मिनिस्टर है। देखिए हमने यहां पर लिखा हुआ है वार, तो आप सीधे सीधे कह सकते हो he was war and peace minister, यानी कि युद्ध व शांति का मंत्री।
बात क्लियर हुई तो ये आपने ऑफिसर्स देख लिए, जिसमें महाबलाधिकृत देखा, महादंडनायक देखा, न्यायाधीश को भी देखा, संधि विग्रह को भी देखा, और ये हमने यहाँ पर ये भी बता दिया आपको, ये युद्ध के साथ साथ शांति का भी मंत्री माना जाता है। आगे बात करते हैं अब हम लोग, यहाँ पर गुप्त के कुछ और अधिकारी हैं, उनके बारे में बात करते हैं। गुप्त काल के प्रशासन के दंडपासिक। दंडपासिक को जैसे हम लोग पुलिस ऑफिसर आज की डेट में भी होते हैं, डंडा, दंड पासिक, दंड को लेकर के चलने वाले, दंड धारण करने वाले, समझ रहे हैं ना? तो ये दंड पासिक कौन है? पुलिस ऑफिसर है। फिर है विनय स्थित संस्थापक, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये कई बार पूछा गया है। ही वाज एजुकेशन ऑफिसर, एक शिक्षा का अधिकारी है ये। ये कौन है? एक शिक्षा का अधिकारी है। और फिर नेक्स्ट है भांडागाराधिकृत। ये भांडागाराधिकृत क्या है? ये बेसिकली भांडागाराधिकृत मतलब समझते हो ना कि पूरा जमा करना। भांडागाराधिकृत मतलब पूरा का पूरा चीजें कलेक्ट करने वाला, और वो क्या होगा? ट्रेजरी ऑफिसर, यानी कि राजकोष का अधिकारी कहलाता था भांडागाराधिकृत। तो ये सारे के सारे आपके इंपॉर्टेंट हैं। अभी आपने देखा कि लास्ट हमने जो डिस्कस किया और ये डिस्कस किया, दोनों के दोनों आपके ऑफिसर्स गुप्ता एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को चलाने के लिए। और यहाँ से क्वेश्चन निश्चित रूप से आता है, चाहे आप सिविल सर्विसेज का एग्जाम दीजिए, चाहे सीजीएल का दीजिए, चाहे रेलवे एनटीपीसी का दीजिए, चाहे सीएचएस का दीजिए, हर एक जगह पर यहाँ से आपको क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम प्रशासन से संबंधित कुछ और बात करते हैं। यहाँ पर अभी अब तक हमने देखा ऑफिसर्स के बारे में देखा, अब यहाँ पर देख सकते हैं गुप्ता किंग डिपेंड्स अगर लैंड रेवेन्यू, तो लैंड रेवेन्यू का अगर कभी रेट पूछा जाएगा तो आप कह सकते हैं एक बटे चार से लेकर के एक बटे छह तक यहाँ पर करारोपण का या लैंड रेवेन्यू का या भू राजस्व का सिस्टम फॉलो किया जाता था। यानी कि भूमि राजस्व विभिन्न भूमि पर विभिन्न विभिन्न प्रकार से निर्भर करता था, लेकिन उसका एक बैरियर है, और बैरियर वो क्या है? एक बटे चार से लेकर के एक बटे छह के बीच में, ठीक है ना, एक बटे चार से लेकर के एक बटे छह के बीच में वो बैरियर माना जाता था। अब नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर बात करते हैं। गुप्त पीरियड में अगर हम कुछ यहां पर बात करें कि कुछ ग्रांट्स होते थे क्या, तो सीधे सीधे कह सकते हैं Gupta period also experienced an excess of the land grants. अब लैंड ग्रांट्स होती थी एज अग्रहारा, ठीक है ना, अग्रहारा के बारे में मिलता है, देव गृह अनुदान के बारे में मिलता है। तो आपसे कभी अगर पूछा जाएगा क्या ग्रांट्स थी, अनुदान था? तो आप कह सकते हैं बिल्कुल था, और वो क्या था? अग्रहार था और देवगृह था। क्लियर होना चाहिए यहाँ तक, ठीक है? ये सारे अनुदानों के बारे में हमको जानकारी मिलती है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग और नेक्स्ट देखते हैं अब गुप्ता एज में एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम भी हमने देखा, ऑफिसर्स देखे, अब देखते हैं इनकी सोसाइटी। सोसाइटी के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सोसाइटी में ऐसा माना जाता था social positions on the Shudra seems to have improved in the period, in this period. यानी कि जो शूद्रों की स्थिति थी, किसकी? वैदिक काल में आप लोग पढ़ चुके हैं ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। और शूद्र जो शुरुआत से बहुत दबा कुचला निम्न माना जाता था, वो इस काल में आकर के कुछ सुधार की वहाँ पर हमको दिखाई देता है वहाँ पर शूद्रों के बारे में। The first example of sati, अगर बात किया जाए अगर सती प्रथा के एग्जाम्पल की, तो सीधे सीधे आप कह सकते हैं कि हमको जो सती प्रथा का पहला एग्जाम्पल है वो यहीं से मिलता है in the Gupta age. Sati system का कब? 510 एडी में 510 ईस्वी में मिलता है। और कहाँ से? एरण, याद रखिएगा एरण से हमको सती प्रथा का एक अभिलेख मिलता है, और वो किसका है? भानुगुप्त का। तो ये एरण किसका है? भानुगुप्त। तो सीधा सीधा आप कह सकते हो सती प्रथा का जो प्रथम साक्ष्य है 510 ईस्वी में गुप्त साम्राज्य में भानुगुप्त के एरण अभिलेख से हमको सती प्रथा के बारे में हमको सूचना मिलती है। क्लियर होना चाहिए यहाँ तक। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और नेक्स्ट सोसाइटी के बारे में पॉइंट्स के ऊपर डिस्कस करते हैं। अगर हम बात करते हैं गुप्त शासक के संरक्षण में, तो यहाँ पर अगर हम संरक्षण की बात करते हैं, वैष्णविज्म वाज वेरी पॉपुलर, यानी कि ये जो वैष्णववाद था ये बहुत लोकप्रिय हो गया, कह सकते हैं वैष्णववाद। जैसा कि हम बता भी चुके हैं, गरुड़ इनका राजकीय चिन्ह है और सारे के सारे लगभग गरुड़ के ही उपासक माने जाते हैं। जैसा कि आपने देखा परम भागवत भी उपाधि हमको देखने को मिलती है। अब अकॉर्डिंग टू कात्यायन बात करते हैं, कात्यायन के अनुसार अगर हम बात करते हैं तो कहते हैं कात्यायन साहब, a Smriti writer of Gupta period was the first to use the अस्पृश्य डिनोट द अनटचेबल्स. क्लियर? अब डिनोट द अनटचेबल्स यानी कि कात्यायन गुप्त काल में एक स्मृति के लेखक हैं जिन्होंने सीधा सीधे कहा है कि अस्पृश्य को निरूपित करने के लिए, उसको बताने के लिए अस्पृश्य शब्द का बाकायदा उपयोग किया गया। ठीक है ना? तो ये जो अस्पृश्य शब्द है इसका भी यहां पर हमको उपयोग देखने को मिलता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग अर्थव्यवस्था की तरफ, इकोनॉमिक्स। यानी कि अगर हम इकोनॉमी की बात करते हैं, इकोनॉमिक्स की बात नहीं कहेंगे, इकोनॉमी की बात करते हैं, तो इकोनॉमी अगर गुप्ता एज के बारे में हम लोग देखें तो आप कह सकते हैं the main sources of income was land revenue, यानी कि जो इनका मुख्य स्रोत है इनकम का, आमदनी का, वो क्या है? भू राजस्व, भू कर माना जाएगा। कुछ इंपॉर्टेंट टैक्स की तरफ बढ़ते हैं। If we discuss some important tax in the Gupta age, the first was भो भाग। पहले बात करते हैं भाग की। भाग का जो परसेंटेज था, जो उसकी दर थी, that was one by six, one by six of the production of the produce, समझ रहे हैं ना, कुल उत्पादन का एक बटे छह। एंड द सेकेंड वाज भोग। कौन सा था? भोग की बात करेंगे तो आप कह सकते हो जो राजा को प्रतिदिन supplies of the fruits, flowers and the vegetables, vegetables भी थी। जी हाँ, राजा को प्रतिदिन दी जाने वाली फल, फूल और सब्जी, ये क्या कहलाती थी? ये कहलाती थी आपकी भोग। तो आपने देखा, भाग को देखा, भोग को देखा, ये दोनों आपके कर बहुत महत्वपूर्ण हैं एग्जाम के लिए और पूछे गए हैं और आपके एग्जाम में पूछे भी जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे आप लोग देख सकते हो इकोनॉमी के बारे में कुछ और पॉइंट और कुछ और कर के बारे में। ऊपरी कर क्या दिख रहा है आपको? ऊपरी कर। ऊपरी कर is the type of land tax या लैंड रेवेन्यू भी कह सकते हैं, यानी कि भूमि कर का एक प्रकार है। द सेकेंड इज उद्रंग। Udrang is also a type of land tax. अब हम बात करते हैं क्या ट्रेड होता था, यानी कि क्या व्यापार होता था। तो बिल्कुल if we found the evidence of port, अगर हमको वहां पर पोर्ट के एविडेंस मिले हैं या पोर्ट के बारे में जानकारी मिली है तो बिल्कुल हम सीधे सीधे कह सकते हैं कि वहां पर व्यापार होता होगा, बंदरगाह थे। बंदरगाहों में अगर हम ईस्ट कोस्ट यानी कि पूर्वी बंदरगाह जो पूर्वी भारत के थे, पूर्वी भारत के बंदरगाह की बात करेंगे तो आप देख सकते हो यहां पर ताम्रलिप्ति, ठीक, दूसरा घंटसाल, ठीक है, ताम्रलिप्ति और घंटसाल कैसे थे? ये पूर्वी भारत के बंदरगाह थे। दूसरा अगर पश्चिमी भारत की यानी कि वेस्ट कोस्ट पोर्ट्स की बात करते हैं तो पश्चिमी तट के या पश्चिमी भारत भी कह सकते हैं आप इसको।
तो पश्चिमी भारत की अगर हम बात करेंगे, ठीक इसी तरीके से है, ऐसे समझ लेंगे कि जैसे मान लीजिए इस तरीके से है तो ये पूर्वी के हो गए, ठीक है ना, और ये हमारे पश्चिमी के हो गए। तो यहाँ पर हम लोग ताम्रलिप्ति और घंटसाल मिलते हैं, ठीक। वेस्ट की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर हमको सोपारा, ठीक, कल्याण, ये दो मिलते हैं, भड़ौच, समझ रहे हैं ना। तो ये सारे के सारे भड़ौच हो जाएगा, सोपारा हो जाएगा, कल्याण हो जाएगा, ये तीनों के तीनों हमको वेस्ट यानी कि पश्चिमी पर और पूर्वी पर हमको मिलते हैं ताम्रलिप्त और घंटसाल, जो कि हमको ये बताता है कि व्यापार निश्चित रूप से वहाँ पर होता होगा। नेक्स्ट मूव करते हैं हम लोग, अब बात करेंगे आर्ट एंड कल्चर यानी कि कला और संस्कृत की बात करेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं the first art adjective is rock cut caves यानी कि शैलकृत गुफाएँ। शैलकृत गुफाओं में बहुत प्रसिद्ध हैं अजंता एलोरा केव्स, कहाँ पर हैं? महाराष्ट्र में। मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया। विशेषता क्या है इनकी? एक शैलकृत एक ही बड़ी पहाड़ी को काट करके ये बनाई गई है, एक सिंगल बहुत बड़ी पहाड़ी को काट करके अजंता एलोरा की गुफा बनाई गई। दूसरा है बाघ। ये बाघ कहाँ है? मध्य प्रदेश। और मध्य प्रदेश का एक डिस्ट्रिक्ट है, उसका नाम है धार जिला। याद रखिएगा, धार जिले में ये बाघ माना जाता है। यहाँ तक क्लियर होना चाहिए, सारे एस्पेक्ट में डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक। फिर हम बात करते हैं इसके टेम्पल्स की, क्योंकि ये भी आपका आर्ट का ही पार्ट है। टेम्पल्स में बात करते हैं, बहुत महत्वपूर्ण दशावतार, दशावतार टेंपल की बात करेंगे। Situated in Deogarh, and where is Deogarh? The answer is Jhansi, Lalitpur district, Jhansi, समझ रहे हैं ना। तो वहाँ पर ये दशावतार मंदिर स्थित है। The second is Bhumra temple. Bhumra temple is a Shiva temple and situated in Nagaur, Nagaur Madhya Pradesh. सारे के सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, आप लोग बिल्कुल यहाँ से इनकी लोकेशन जरूर देख करके जाएँ, चाहे दशावतार की बात है चाहे वो भूमरा की बात है। आगे बढ़ते हैं, कुछ और टेम्पल्स के बारे में हम बात करेंगे जो गुप्ता एज में बनवाए गए। नाचना कुठार है, नाचना कुठवा भी कहा जाता है उनको। Nachna Kuthar is a Parvati temple. ये कहाँ पर है? Situated in Panna district Madhya Pradesh. कहाँ पर है? पन्ना, मध्य प्रदेश में। फिर अक्सर ये क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि गुप्त काल में ईंटों से बना मंदिर। याद रखिएगा, ईंटों से बना मंदिर तो कभी भी पूछा जाए तो आप कहेंगे भीतर गाँव का मंदिर है और वो कहाँ पर है? देखिए लिखा हुआ है सीधे ब्रिक टेंपल, और ये कहाँ पर है? सिचुएटेड इन कानपुर। कहाँ पर है ये? कानपुर में है। फिर आप देख सकते हैं सिरपुर, सिरपुर में कौन सा मंदिर है? लक्ष्मण टेंपल। कौन सा मंदिर है? Lakshman temple, situated at Raipur, Chhattisgarh. The next temple is Tigwa Vishnu temple. Tigwa कैसा है? Vishnu temple situated in Jabalpur, Madhya Pradesh. तो सारे मंदिर यहाँ पर इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए हो सकते हैं। अब हम बात करेंगे गुप्ता एज के लिटरेचर की। लिटरेचर में एक क्वेश्चन अक्सर आता है कि कौन सी किताब किसने लिखी है, ठीक है ना। एक तो बुक का नाम हो गया और दूसरा उसका लेखक कौन है। तो यहाँ पर कालिदास, कालिदास के बारे में हम लोग जान लेते हैं थोड़ा सा। देखिए हमने जब चंद्रगुप्त सेकेंड आपको पढ़ाया तो वहाँ पे हमने बताया ये चंद्रगुप्त सेकेंड के दरबारी कवि हैं, ठीक, दरबारी कवि हैं। किसके हैं? चंद्रगुप्त सेकेंड के, ठीक है। और यहाँ तक भी हमने बताया कि अपनी बेटी प्रभावती गुप्ता के दोनों पुत्रों के शिक्षक के रूप में भी कालिदास को नियुक्त किया गया। ऑब्वियसली किसने नियुक्त किया होगा? चंद्रगुप्त द्वितीय ने नियुक्त किया होगा। अब कालिदास को बहुत बड़ा कवि माना जाता है, उनको भारत का शेक्सपियर भी कहा जाता है, समझ रहे हैं ना। तो ऐसा क्यों कहा जाता है शेक्सपियर? तो यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि इन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी हैं। पहली है ऋतु संहार, ये भी कालिदास की है। दूसरी है मेघदूत, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। तीसरी है कुमार संभव, ये भी कालिदास की है। फिर है रघुवंशम या रघुवंश, ये भी कालिदास की है। फिर है विक्रमोर्वशीयम, ये भी कालिदास की है। फिर है अभिज्ञान शाकुंतलम, ये भी कालिदास के द्वारा ही लिखी गई है। तो ये सारी की सारी महाकवि कालिदास, क्या बोला जाता है? महाकवि, समझ रहे हैं ना, महाकवि कालिदास उनको कहा जाता है, इसीलिए कि उन्होंने बहुत सारी पुस्तकों की रचना की है। आगे बात करते हैं कुछ और लिटरेचर के ऊपर। यहाँ पर आप देख सकते हैं विशाख दत्त, इन्होंने एक किताब लिखी है मुद्रा राक्षस, मोस्ट इंपॉर्टेंट। फिर एक कवि हैं भारवी, इनकी एक पुस्तक, एक कृति का नाम है किरातार्जुनीयम, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर हैं दंडी। दंडी के बारे में बात करेंगे तो इन्होंने एक किताब लिखी है दस कुमार चरित। कौन सी किताब लिखी है? दस कुमार चरित। फिर है वाराहा मिहिर। वाराहा मिहिर कौन है ये समझ लीजिए, ये भी एक चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्नों में शामिल हैं, विक्रमादित्य के नवरत्नों में शामिल हैं और इन्होंने किताब लिखी है पंच सिद्धांतिका। कौन सी लिखा लिखी गई किताब? पंच सिद्धांतिका। और फिर बहुत बड़े गणितज्ञ आर्यभट्ट, खगोल शास्त्री भी इनको माना जाता है आर्यभट्ट को, और इन्होंने किताब लिखी है आर्यभट्टियम। तो ये सारी की सारी बुक्स जो हैं, ये बुक्स और इनके लेखक यानी कि ऑथर आपको याद होने चाहिए गुप्ता एज की। जितनी भी मैंने बताई हैं सभी की सभी बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, जो आपके एग्जाम में निश्चित रूप से पूछी जाती हैं। आगे अब यहाँ पर लिटरेचर की अगर बात करेंगे, जैसा कि लिखा हुआ है, कालिदास के बारे में भी बताया हमने, Kalidas is known as the Shakespeare of the India, यानी कि भारत के शेक्सपियर के रूप में भी इनको माना जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे अब चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नवरत्नों की। देखिए ये नवरत्न हैं चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के, कालिदास, धनवंतरी, ठीक है, घटकर्पण, ठीक। फिर हम बात करेंगे छपणक, देखिए छपनक भी लिखा जाता है और छपणक लिखा हुआ भी मिलेगा, दोनों आपको लिखे हुए मिल सकते हैं। फिर है शंकु, कौन है? शंकु हैं। फिर है वराह मिहिर, कौन है आपके? वराह मिहिर हैं, धनवंतरी भी हो गए और वराह मिहिर भी हो गए, दोनों हो गए। फिर वररुचि, कौन है? वररुचि हैं। फिर हैं बेताल भट्ट और फिर हैं अमर सिंह। तो यानी कि ये कौन है? ये सबके सब नवरत्न ऑफ चंद्रगुप्त विक्रमादित्य और चंद्रगुप्त सेकंड। अब गिन लेते हैं, one two three four five six seven eight and nine, ठीक है ना। तो यानी कि ये पूरे के पूरे नौ रत्न। अब यहाँ पर अगर कभी आपसे पूछा जाए कि कौन सा नहीं है नवरत्नों में, तो आप सीधे सीधे वहाँ पर बता सकते हैं। तो ये हमारी हो गई बात पूरी की पूरी गुप्ता प्रशासन की। तो यानी कि हमने पूरे गुप्त राजा कवर किए और गुप्त प्रशासन को भी कवर किया। तो यहाँ तक हम कोशिश बिल्कुल आशा करते हैं आपसे कि सारे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में मिलेंगे। बस आपको करना क्या है कि आप इस सेशन को देखने के बाद में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जरूर सॉल्व करें, और जब आप सॉल्व करेंगे तो सारे के सारे आंसर आपको बिल्कुल पता चल जाएँगे और ये सारे के सारे आंसर आपको एग्ज़ाम में कहीं ना कहीं किसी न किसी क्वेश्चन के फॉर्म में ज़रूर देखने को मिलेंगे। तो आज का सेशन हम अपना कंप्लीट करते हैं। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you.